दोस्तु इंडिया टीम को पाकिस्तान के हाथो आज हार मिली तो वहीं पॉइंट स्टेबल में पाकिस्तान टीम टॉप पर पहुँच चुकी है तो वहीं बंगलादेश को सिरिलंका के हाथो हार मिली तो वहीं बंगलादेश को भी पॉइंट स्टेबल में काफी बड़ा नु तो वीडियो में अंतक बने रहना और अगर आप इस चनल पर नए हो तो चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना वज़ते दोस्तों हम मुझे इस्टाग्राम टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं तो ग्रूप उन में पहले नंबर पर इंग्लेंड टीम है इंग्लेंड टीम के पास टोटल दो पॉइंट है और नेट अंडरेट प्लस 3.970 इस टीम का एक मुकाबला खेलिए और एक मुकाबला जीते हूं आई दूसरे नंबर पर पहुच चुकी है स्रीलंकाड आज का मुका मुकाबला बंगलादेश से जीतने के बाद टोटल इस टीम के पास दो पॉइंट अंडरेट प्लस 0.583 है वहीं ती नंबर पर आउस्ट्रेलिया टीम किसक चुकी है जहां इस टीम के पास भी दो पॉइंट अलेकि नेट अंडरेट स्रीलंका से खराब हो चुक है प्लस 0.25 इस टीम का नेट अंडरेट है वहीं चौते नंबर पर साउथ अफरीका टीम है साउथ अफरीका एक मैच के लिए है और एक मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है वहीं नेट अंडरेट माइने 0.253 है वहीं पांच वहीं नंबर पर बंगलादेश है इसके पास टोटल 0 पॉइंट है, नेट अंडेट माइनस 3.970 है, सबसे खराब नेट अंडेट इस टीम के पास ही है, तो दूस्थों वही गुरूप 2 में पहले नंबर पर पाकिस्तान पहुच चुकी है, पाकिस्तान एक मुकाबला जीती है और एक मुकाबले में इस टीम के पास दो पॉइंट हो चुके हैं वहीं इंडिया टीम पॉइंट टेबल में सब से निचले अस्तान पर है जहां अपना पहला मुकाबला इस टीम को हार मिला है तो इस टीम का नेट अनेट भी काफी खराब हो चुका है तो दोस्तों यह है ICC T20 वर्लकप का नया पॉइंट को वर्लकप के इतिहास में टीम इंडिया को पहली बार पाकिस्तान के हातों हार मिलिये इससे पहले जितने भी वर्लकप हुए थे उसमें टीम इंडिया ही जीती थी और आज पहली बार पाकिस्तान के हारों हातों इस टीम को हार मिलिये तो दोस्तों आपको क्या लगता है आ South Africa में से कौन से ओधो तीम में रहेंगी हो आप हमें कमेंट करके बता सक्ते हैं तो दोस्तो आप कितना एक्साइटट यह आने वाले पाकिस्तन और ईंडा के बीस ख schaffen मुकाबले इन बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हे हो तो वीडियो को लाइक करजें ना सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना थैंक यू तो मच गाइज फॉर वाचिंग इस वीडियो